बीकिनोल टेबलेट यह टेबलेट किसलिए यूज होती है कब लिया जाता है तो उसके बारे में बता देता हूँ तो यह टेबलेट हर किसी के घर पे अवेलेबल रहती है और मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल रहती है क्योंकि यह टेबलेट डाइरिया एंड डिसेंटरी के लि आयुवेडिक टेबलेट है जो की डाइरिया इन डिसेंट्री में यूज किया जाने वाला टेबलेट है तो आपको मैं बता देता हूं कि डिसेंट्री क्या रहता है और डाइरिया क्या रहता है कब आपको लेना चाहिए टेबलेट कि डिसेंट्री एक इंफेक्शन होता है तता वह इस्टोमक में होता है तता ब्लडी डाइरिया हो जाता है जो कि किसके कारण होता है पेरासाइट और बैक्टरिया के कारण अपने इस्टोमक में होता है डाइरिया का मतलब आपका मुमेंट कम होता है और लूज ज्यादा होता वाटर ही होता है इसलिए यह टैबलेट लिया जाता है आर घर में अवेलेबल रहता है तो इस टैबलेट के बारे में जान लेते हैं तो बीकिनल टैबलेट यह एक्यूट वेल एन क्रोनिक डिसेंट्रिया में यूज गया जाने वाले टैबलेट है तता यह एक आयुवेधिक फॉर्मूला है जिसके कारण आपको रोग सकते हो लूज मौसम को डायरिया और डिसेंट्रिय को इस टैबलेट का कोई साइड इपेक्ट अभी तक देखा नहीं गया है तो आप ले सकते हो इसका MRP 1.71 टैबलेट का है जो इजली ले सकते हो तो यह टैबलेट के बारे में आपको कुछ भी डाउट रहे तो आप हमें कॉमेंन सेक्षिंट में पूछ सकते हो अधरवाइस डिस्क्रेप्शन में इमेल आइडी दिया गया है वहां पर सकते हो तो इस वीडियो पर पहली बार आप विजिट कियो तो हमारे चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबा दे ताकि जब भी मैं नेक्स टूडियो अपलोड करू तो आप तक नोटिफिकेसं पहुच जाए तो आज के लिए इतना है नेक्स टूडि टा टा बाइ बाइ